मेरे पास आए हैं। या अल्लाह मेरे मौला इन आशियानों को डूबने से बचा ले। या अल्लाह इन बच्चों को बेघर होने से बचा ले। या अल्लाह इन बूढ़े माँ बाप को बेघर होने से बचा ले।
हमारा दादा भी खत्म हो गया, हमारी नाना भी खत्म हो गया, हम मैं भी पोती पोती की हो गई, मैं भी बड़ी हो गई, बुढ़िया हो गई, पर हम यहाँ से कहाँ जाएंगे? ये नन्हे नन्हे मासूम।
अगर कोई सरकार समझने वाले, हम भी तो इंसान है, कोई जानवर नहीं है, हम क्या जाएं?
टीवी में दिखाओगी आप कि आप लेके बैठ जाओगी, कोई मीडिया वाला नहीं दिखाता है।
Welcome दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे सोशल मीडिया की वायरल खबरें। खबरें जुड़ी हुई हैं उत्तराखंड से। उत्तराखंड के हल्द्वानी से ये अपडेट निकल के आ रही है। आपकी स्क्रीन पर विजुअल्स देख सकते हैं, कैंडल मार्च देख सकते हैं, महिलाओं का रोना देख सकते हैं, बच्चों का बिलखना देख सकते हैं और आरोप गोदी मीडिया के ऊपर, सरकार के ऊपर। सबसे पहले आरोप गोदी मीडिया के इस बात के ऊपर कि वो क्यों नहीं इस बड़े प्रोटेस्ट को दिखा रही है। दूसरा आरोप सरकार के ऊपर भी है। मैं एक एक करके वो सारे रिएक्शंस भी शेयर करना चाहूंगा जो इस खबर से जुड़े हुए हैं और क्या अपडेट है वो भी मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा, क्योंकि अपडेट कुछ ऐसी आ रही है कि हल्द्वानी रेलवे स्टेशन के करीब रह रहे 4500 घरों पर चलेगा बुलडोजर। उत्तराखंड हाईकोर्ट की तरफ से भी आदेश जारी कर दिया गया है। इसका मतलब यह है कि 4500 घर बेघर होने वाले हैं, जिसके विरोध में देखा जा सकता है लोग सड़कों पर उतरे हुए हैं, कैंडल मार्च कर रहे हैं और लगातार सोशल मीडिया पर ये विजुअल्स जो हैं वो वायरल हो रहे हैं और कौन क्या कुछ लिख रहा है, ये सारी अपडेट मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। इसी के हवाले से दो दिन पहले रिपोर्ट निकल के आई थी, यहां आपकी स्क्रीन पर, यहां 4500 घरों पर चलेगा बुलडोजर, सबसे पहले कटेगी बिजली, 7000 पुलिसकर्मी तैनात। यहां तक के उत्तराखंड के फॉर्मर सीएम हरीश रावत का सामने बयान आया है इस पूरे मामले को लेकर के। आपकी स्क्रीन पर उन्होंने ट्वीट करके लिखा कि हल्द्वानी के हमारे भाई बहन बहुत चिंताजनक परेशानी में पड़े हुए हैं। 60-70 सालों से जो उनका आशियाना था, रेलवे प्रशासन और राज्य प्रशासन की मिली भगत के कारण अब आशियाने तोड़ने का आदेश हो गया है, उस पर न्यायिक मोहर भी लग गई है। आपकी स्क्रीन पर ये विजुअल्स आप देख सकते हैं, लोग सड़कों पर आ गए हैं। जी हां, 4500 घर, यानी यूं कह लीजिए 4500 परिवार वो अपना घर खोने वाले हैं इस रेलवे इंक्रोचमेंट की वजह से। ये आपकी स्क्रीन पर पत्रकार शेयर करते हैं कि हाई कोर्ट के आदेश के बाद हल्द्वानी के रेलवे अतिक्रमण मामले में अब जोर पकड़ लिया है। लगातार वहां से अलग-अलग विजुअल्स जो है वो निकल के आ रहे हैं आपकी स्क्रीन पर। रेलवे जमीन पर ध्वस्तीकरण की कार्रवाई के विरोध में ये आप देख सकते हैं कैंडल मार्च, महिलाएं निकल गई हैं और सोशल मीडिया पर कहीं ना कहीं इस बात का आरोप है कि उसके अंदर जो तादाद है वो जो मेजॉरिटी में है वो मुस्लिम समाज है। कहीं ना कहीं इस बात का भी आरोप लग रहा है सरकार के ऊपर कि वहां मुस्लिम परिवार है, कहीं ना कहीं इस वजह से इस काम को किया जा रहा है। लोगों के अलग-अलग रिएक्शन है आपकी स्क्रीन पर। मोहम्मद जुबैर वो सारे विजुअल्स शेयर करते हैं हल्द्वानी से और ये भी कहते हैं कि मीडिया क्यों नहीं इस पूरे मामले को कवर कर रही है।
महिलाओं का आप रोना देख सकते हैं, बच्चों का रास्तों पर आकर के बैठना देख सकते हैं, क्योंकि वो कुछ ही दिनों में अपने घर को खोने वाले हैं, तो इसका विरोध कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर यूजर्स का इस पूरे मामले पर क्या कहना है, आपकी स्क्रीन पर लोगों का कहना है कि इसे देख करके दिल टूटता है कि किस तरीके से उत्तराखंड की सरकार जो है वहां हजारों की तादाद में परिवार जो है वो बेघर होने वाले हैं और किस तरीके का ये जुडिशल सिस्टम है। साथ ही साथ वो ये कहते हैं कि न जाने कई सालों से वहां रहने वाले लोग टैक्स दे रहे हैं, सब चीज़ों का इस्तेमाल कर रहे हैं, सरकार की सारी चीज़ों को कहीं ना कहीं उस तरीके से ही अपनाए हुए हैं जैसे बाकी लोग, लेकिन उनके साथ किस तरीके से सलूक किया जा रहा है। साथ ही साथ एक यूजर्स का कहना है कि असम के बाद अब उत्तराखंड में जो है वो ये अपडेट निकल के आ रही है कि किस तरीके से जो मेजॉरिटी में मुसलमान है हल्द्वानी में, उनके साथ ये सलूक किया जा रहा है कि रेलवे स्टेशन के पास की जो ज़मीन है, उनके जो घर है वहां पर 4500 से ज्यादा जो परिवार हैं वो अपना घर खोने वाले हैं। उनका कहने का मतलब है कि इस्लामोफोबिया जो है वो अपनी पीक पर है इंडिया में। असम के बाद उत्तराखंड से ये अपडेट निकल के आ रही है। साथ ही साथ लोगों का यह भी कहना है कि गोदी मीडिया इस पर एकदम चुप्पी साधे हुए है, सन्नाटा है, कोई इस पर आवाज नहीं उठा रहा, इस पूरे मामले पर कोई कुछ नहीं बोल रहा है। लोगों का यह कहना है कि क्या वो इंसान नहीं है।
कोई सरकार समझने वाले, हम भी तो इंसान है, कोई जानवर नहीं है, हम क्या जाएं?
टीवी में दिखाओगी आप कि आप लेके बैठ जाओगी, कोई मीडिया वाला नहीं दिखाता है।
हम सब हम सब मर जाएंगे।
साथ ही साथ एक और अपडेट सोशल मीडिया पर काफी तैरती भी दिख रही है, जहां मामला बताया जा रहा है 2028 कुंभ मेले का। जी हां, यहां बताया जा रहा है कि उज्जैन में मुस्लिम कॉलोनियों के घरों को खाली करने का आदेश जो है वो दे दिया गया, यानी 2028 में जो कुंभ का मेला होने वाला है, अब उसके हवाले से जो अपडेट है वो मैं शेयर करना चाहूंगा। पत्रकार वसीम त्यागी इस पूरे मामले को शेयर करते हैं, क्योंकि हल्द्वानी का मामला बढ़ चढ़ करके सामने निकल के आया तो लोग ये कह रहे हैं कि और भी अलग-अलग हिस्सों से ऐसी अपडेटें आ चुकी हैं कि आने वाले वक्त में मुस्लिम जो समाज के लोग जहां रह रहे हैं, जहां मेजॉरिटी में रहते हैं, वहां कहीं ना कहीं उस तरीके से सलूक उनके साथ जो किया जाने वाला है। कुछ तरीके के आदेश आपकी स्क्रीन पर। वसीम अकरम त्यागी हैं, वो कहते हैं कि एमपी के उज्जैन में 2028 में कुंभ मेला आयोजित होने जा रहा है। अधिकारियों ने मुसलमानों को शहर की गुलमोहर कॉलोनी खाली करने के लिए कहा है। कॉलोनी में मुस्लिम 80 साल से रह रहे हैं, उनके पास अपनी जमीन के दस्तावेज भी हैं, लेकिन जब मुस्लिम उत्पीड़न की सत्ता प्राप्ति का रास्ता बन जाए तब तो सवाल लगातार उठ रहे हैं कि ये किस तरीके के इंक्रोचमेंट है। कुछ लोग कह रहे हैं कि पिछले 60-70 सालों से वहां लोग रह रहे हैं, परिवार वहां रह रहे हैं, हर चीज़ वैसे ही कर रहे हैं जैसे बाकी लोग कर रहे हैं, टैक्स देना, इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल, हर चीज़ करना, लेकिन फिर किस तरीके से जो है वो ये अपडेट आ रही है और लोग इस पर लगातार जो है वो अपनी राय देते दिखाई दे रहे हैं। साथ ही साथ बताते चले कि साल का आखिरी दिन है तो सोशल मीडिया पर प्रधानमंत्री मोदी के वो पुराने बयान भी शेयर किए जा रहे हैं, जिसके अंदर प्रधानमंत्री मोदी ने खुद कहा था कि 2022 तक हर भारतीय को अपना घर मिल जाएगा, लेकिन उसके बावजूद ये अपडेट्स आ रहे हैं कि किस तरीके से घर खाली किए जा रहे हैं, उनको उन पर बुलडोजर चलाया जा रहा है। अशोक कुमार पांडे हैं जो इस पर रिएक्शन देते हैं, ये आपकी स्क्रीन पर वो पूरी रिपोर्ट शेयर करते हैं जो प्रधानमंत्री मोदी ने आज से कुछ साल पहले 2022 को लेकर के अपना बयान दिया था, जहां उन्होंने ये कहने की कोशिश करी थी कि 2022 तक 5 ट्रिलियन की जो है इकोनॉमी हो जाएगी, हर भारतीय को अपना घर मिल जाएगा, आमदनी दुगनी करने की बात करी थी किसानों की, इलेक्ट्रिसिटी की बात करी थी कि 24 घंटे इलेक्ट्रिसिटी रहेगा, 2022 तक बुलेट ट्रेन रहेगी। साथ ही साथ उन्होंने एस्ट्रोनॉट को भी 2022 तक बात करी थी कि एस्ट्रोनॉट्स भी जो है वो 2022 तक जाएंगे स्पेस में। तो ये सारी बातें जो है सोशल मीडिया पर कहीं ना कहीं इस अपडेट के साथ जोड़ने की कोशिश की जा रही है। सोशल मीडिया पर ये सारी अपडेट्स काफी वायरल हैं। आपकी अपनी क्या राय है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। मिलूंगा आप सभी से अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।